गुड इवनिंग स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है प्लांट हार्मोन, जिसको हिंदी में कहा जाता है पादप हार्मोन। प्लांट हार्मोन देखिए क्या करती हैं, ये प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करते हैं। तो देखिए स्टार्ट करते हैं, प्लांट हार्मोन कितने होते हैं? प्लांट हार्मोन की संख्या सात होती है। तो देखिए जिसमें से जो पाँच होती हैं वो इम्पोर्टेंट होती हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हार्मोन होता है ऑक्सिन हार्मोन। तो देखिए ऑक्सिन हार्मोन क्या होता है? ऑक्सिन हार्मोन एक प्रकार से ग्रोथ हार्मोन होता है जो प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करता है। तो स्टार्ट करते हैं, ऑक्सिन की खोज किसने की थी? इसकी की थी डिस्कवरी डार्विन नामक साइंटिस्ट ने। तो देखिए डार्विन नामक साइंटिस्ट ने एक थ्योरी को भी प्रस्तुत किया था जिसको हिंदी में कहा जाता है प्राकृतिक वर्णवाद का सिद्धांत। आगे आप लोगों को बताएँगे ये क्या होता है प्राकृतिक वर्णवाद का सिद्धांत, ये दिया था डार्विन ने। तो देखिए ऑक्सिन की खोज किसने की थी? डार्विन ने की थी। और किसमें की थी? इसने मतलब इन्होंने क्या किया था? आइसोलेशन किया था, पृथकीकरण किया था। किसमें किया था? मानव के मूत्र में किया था, यानी ह्यूमन यूरिन में ऑक्सिन को इन्होंने एक प्रकार से क्या किया? आइसोलेट किया था। तो आप लोग कहो मतलब कहोगे कि यहाँ पर देखिए ह्यूमन है और बात कर रहे हैं Botany की, तो देखिए जो मतलब ह्यूमन होता है वो पूरी तरीके से डिपेंड होता है। किस पे होता है डिपेंड? प्लांट पे होता है। वह प्लांट से ही भोजन प्राप्त करता है, प्लांट से ही उसको एनर्जी मिलती है। इसलिए जो डार्विन नामक साइंटिस्ट थे उन्होंने ऑक्सिन का आइसोलेशन किससे किया? ह्यूमन के यूरिन से किया। इसलिए इससे क्वेश्चन आता है कि जो यूरिन होता है वो येलो कलर किस कारण होता है? तो यूरोक्रोम उसमें वर्णक प्रेजेंट होता है, जिसके कारण जो यूरिन होता है वो येलो कलर का होता है। इससे क्वेश्चन आता है ऑक्सिन से, जो कि इम्पोर्टेंट है। ऑक्सिन का केमिकल नेम क्या होता है? तो इसका केमिकल नेम होता है आई ए ए। इसकी फुल फॉर्म होती है इंडोल थ्री एस्टिक एसिड। इसका देखिए कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर होती है, इस तरीके से देखिए होती है। यहाँ पर लगा होता है दो कंडीशन पर एस्टिक एसिड ग्रुप, इस तरीके से होती है। इसको कहते हैं क्या? इंडोल थ्री एस्टिक एसिड। इसकी शॉर्ट फॉर्म होती है आई ए, इंपॉर्टेंट है। इसका फंक्शन देखिए क्या होता है, तो ऑक्सिन का फंक्शन होता है ये एक प्रकार से ग्रोथ हार्मोन होता है, क्योंकि ये प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करता है इसलिए। और देखिए क्या करता है, इसका दूसरा फंक्शन है ये सेल डिवीजन की प्रोसेस करवाता है। सेल डिवीजन क्या होता है, तो देखिए जिसमें जो एक सेल होती है वो डिवाइड होकर क्या बना लेती है, दो सेल बना लेती हैं। दो से कितनी बना लेती हैं, चार बना लेती हैं। चार से वो बना लेती हैं अनंत बना लेती हैं, ज़्यादा सेलें बना लेती हैं, सेल के ग्रुप बना लेती हैं, जिसको कहते हैं टिश्यू। तो देखिए जो टिश्यू होते हैं वो आपस में मिलकर क्या बना लेते हैं, ऑर्गन बना लेते हैं। ऑर्गन से हमारी पूरी बॉडी बन जाती है या कहा जाए सिस्टम बन जाती है।
तो देखिए सेल डिवीज़न ये करवाता है ऑक्सिन और ये एक प्रकार से ओवरऑल प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करता है। काफ़ी बार पूछते हैं कि जो ऑक्सिन होता है वो मतलब किसमें हेल्प करता है, तो ये पूरी मतलब ओवरऑल प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करता है। एक उससे क्वेश्चन आता है कि जो ऑक्सिन होता है उसका मतलब प्रोडक्शन किस तरीके से होता है। तो देखिए अब आप लोगों को बताते हैं प्रोडक्शन कुछ चित्र के थ्रू। तो देखिए ये एक प्रकार से प्लांट है, सपोज that एक प्लांट है, इसमें ये लीफ प्रेजेंट है, तो इसकी जो सूट टिप है ऊपर की, इसको कहते हैं एपिकल बड, या इसको एक प्रकार से आप लोग टॉप बड भी कह सकते हो। इसको हिंदी में कहा जाता है शीर्ष कलका, और नीचे की तरफ भी प्रेजेंट होती है एपिकल बड। तो देखिए ये क्या करता है ऑक्सिन, ये एक प्रकार से प्रोडक्शन करता है शीर्ष कलका के थ्रू। तो देखिए इसका प्रोडक्शन किससे होता है, एपिकल बड से होता है, इंपॉर्टेंट है। अब आप लोगों को बताते हैं कुछ नेचुरल ऑक्सिन और आर्टिफिशियल ऑक्सिन के बारे में। तो देखिए नेचुरल जो ऑक्सिन होता है उसको हिंदी में कहा जाता है प्राकृतिक ऑक्सिन, और जो आर्टिफिशियल उसको कहते हैं कृत्रिम ऑक्सिन। तो देखिए नेचुरल कौन-कौन से होते हैं, एक तो होता है इंडोल थ्री एसिटिक एसिड, इसका आप लोगों को फॉर्मूला भी बता चुके हैं, इस तरीके से होता है। काफ़ी बार इसकी स्ट्रक्चर भी दे देते हैं इस तरीके से। देखिए यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप प्रेजेंट होता है, जिसको आईयूपीएसी में कहा जाता है एथेनॉइक एसिड, इसलिए इसका नाम होता है indole three acetic acid. Short form होती है I A A. Indole butyric acid. तो देखिए ब्यूट्रिक एसिड क्या होता है, जिसमें चार कार्बन प्रेजेंट हो, इस तरीके से देखिए इसका नाम होता है ब्यूट्रिक एसिड। आईयूपीएसी में क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा ब्यूटेनॉइक एसिड। तो देखिए इसकी शॉर्ट फॉर्म होती है आई बी ए। नेक्स्ट देखिए अब आप लोगों को बताते हैं आर्टिफिशियल ऑक्सिन के बारे में। तो देखिए क्या होता है, कभी-कभी प्लांट की लीफ मतलब झड़ जाती हैं, तो क्या होता है उन्हें बाहर से इंजेक्शन मतलब दिया जाता है जिससे उनकी मतलब ग्रोथ होने लगे इस तरीके से। तो देखिए कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है, उसका नाम होता है नेफ्थलीन एसिटिक एसिड, यानी N A A. N A A का इंजेक्शन दिया जाता है। तो देखिए नेफ्थलीन क्या होती है, एक होती है बेंजीन, दो होती है नेफ्थलीन, अगर इसमें तीन जुड़ जाए तो क्या हो जाएगा, एंथ्रासीन हो जाएगा। तो देखिए हमें क्या चाहिए, सिर्फ नेफ्थलीन ही चाहिए। तो इसमें दो होती हैं बेंजीन इस तरीके से और एसिटिक एसिड ग्रुप इस तरीके से प्रेजेंट होता है। इसका नाम होता है naphthalene acetic acid, short form होती है एन ए ए। नेक्स्ट है देखिए दो, दो कॉमा चार डी, इसकी फुल फॉर्म होती है डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड। इंपॉर्टेंट है, ये बहुत पूछते हैं कि कौन सा मतलब आर्टिफिशियल ऑक्सिन होता है, तो दो कॉमा चार डी जिसकी फुल फॉर्म होती है डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड। तो देखिए ये क्या होता है, इसकी काफ़ी बार पूछते हैं। तो ये एक प्रकार से है मतलब इंसेक्टिसाइड होता है, जिसको हिंदी में कहा जाता है, ये एक प्रकार से कीटनाशी होता है और ये पेस्टिसाइड होता है यानी पीड़कनाशी भी होता है, और ये एक प्रकार से फर्टिलाइजर के रूप में भी इसका यूज़ किया जाता है, जिसको हिंदी में कहते हैं खाद उर्वरक के रूप में इसका यूज़ किया जाता है। तो कभी-कभी क्या होती है, प्लांट की लीफ झड़ जाती हैं तो इसका यूज़ किया जाता है दो कॉमा चार डी, इसलिए। तो देखिए एक इससे क्वेश्चन आता है कि हार्मोन को क्या कहते हैं, तो हार्मोन को जो हार्मोन होता है plant हार्मोन, उसको एक प्रकार से रेगुलेटर भी कह सकते हो। काफ़ी बार पूछते हैं प्लांट रेगुलेटर कौन से होते हैं, तो प्लांट रेगुलेटर को ही कहते हैं ऑक्सिन। ऑक्सिन होता है प्लांट रेगुलेटर यानी नियंत्रक। तो आज के लिए इतना ही। आज आप लोगों को बता दिया ऑक्सिन के बारे में, कल आप लोगों को बताएंगे जिब्रेलिन के बारे में। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छे से क्लियर करें। वीडियो अच्छी लगी उसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। कल फिर आएंगे न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।